Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपके इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले Indian Navy tradesman mate vacancy 2021 के बारे में। गाइस आप सबको पता है Indian Navy Tradesman mate की तरफ से 2021 की बम्पर वैकेंसीज आई थी ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट के लिए। इससे पहले वैकेंसी जितनी नहीं थी गाइस, बम्पर भर्ती आई है तो जाहिर सी बात है काफ़ी सारे स्टूडेंट भी फॉर्म फिल करेंगे और पिछले साल से भी रिकॉर्ड फॉर्म फिल हुए हैं गाइस इस बार। और बात करें कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि फॉर्म फिल नहीं कर पाए, फॉर्म फिल रजिस्ट्रेशन करने के बाद भी उसका फॉर्म सबमिट नहीं हो पाए because any technical issue, सिर्फ वेबसाइट के कारण। वेबसाइट इनका इतना कमज़ोर था गाइस, पाँच से सात दिन पहले इनकी वेबसाइट क्रैश हो चुकी थी। तो समझ आनी चाहिए, हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं गाइस, एक वेबसाइट हमारे से सही से जो है होस्टिंग उनकी सही से हम नहीं परचेज कर सकते हैं, जो कि गवर्नमेंट ऑथराइज्ड वेबसाइट है। आप समझ सकते हो कि गवर्नमेंट वेबसाइट है वो सही से काम नहीं करती है, कम से कम 20 से पच्चीस हज़ार स्टूडेंट को वो झेल नहीं पाती है और लॉगिन करने के। आप समझ सकते हो कि हमारी भारत की क्या स्थिति है, पूरा सिस्टम कचड़ा डिपार्टमेंट बनाकर रखा रख दिया है इन सरकारों ने और इन नेताओं ने। लेकिन हम क्या कर सकते हैं गाइस, होपफुली मेरी अगर बस चले तो मैं एक महीना जो है इसको एक्सटेंड कर दूँ डेट की, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का इशू कमेंट देख के मुझे इतना खतरनाक फील हो रहा है गाइस, मैं क्या बताऊं उनके लिए जो फॉर्म फिल करके पेमेंट करके, आप देख सकते हो पेमेंट करना चाह रहे हैं लेकिन पेमेंट नहीं हो रहा है उनका, तो कितनी बुरी हालत होती है गाइस। स्टूडेंट चाह कर भी एक तो जॉब की वैकेंसीज नहीं आ रही है और निकलती है तो फॉर्म नहीं फिल होता है, डेट रहते हुए भी फॉर्म नहीं फिल पाए। ऑलमोस्ट मैं बात करूं तो तीस से चालीस हज़ार कैंडिडेट ऐसे हैं जो सिर्फ डेट रहते हुए फॉर्म फिल नहीं कर पाए। तो ये कितनी गिरी हुई बात होती है गाइस हमारे भारत के लिए, हमारे सिस्टम के लिए, हमारे एजुकेशन सिस्टम को लेकर। तो गाइस खेद है आप सबके लिए जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया है, और जिन्होंने फॉर्म फिल किया है उनका गुड लक ही मान सकते हो आप, क्योंकि उनका फॉर्म फिल हो चुका है। बात करें इस वीडियो में हम टोटली डिस्कस करने वाले हैं कि आपका टोटल सात मार्च 2021 को टोटल कितने फॉर्म फिल हो चुके हैं। ये जी हाँ दोस्तों, ट्रेड्समैन मेट में 2021 की फॉर्म में टोटल कितने फॉर्म भरे जा चुके हैं मैं पहले बता चुका हूँ, रिकॉर्ड फॉर्म भरे गए हैं, तो कितने फॉर्म भरे गए ये डिस्कस करेंगे। और एक पोस्ट पे अलग-अलग डिवीजन वाइज यहाँ पे कितना फाइट होने वाला है, लगभग यहाँ पे मैं बात करूँ कि एक पोस्ट पे कितना कंपटीशन होगा, कितने कैंडिडेट एक पोस्ट के लिए फाइट करने वाले हैं और यहाँ पर कंपटीशन कितना होगा। और जैसा कि आप सबको पता है, कल मैंने मेल किया है इंडियन नेवी को और काफ़ी सारे स्टूडेंट ने, मैंने बोला भी तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इंडियन नेवी को मेल किया है, तो इसकी डेट बढ़ सकती है कि नहीं बढ़ेगी इसकी भी डिटेल्स मैं दूंगा इस वीडियो में। तो होपफुली गाइस जो भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो भी देखिएगा, जिनका सबमिट नहीं हुआ वो भी देखिएगा, अदरवाइज फॉर्म फिल अप कर चुके हो जैसे कि वैसे कैंडिडेट की जिनका फॉर्म सबमिट हो चुका है और जिनका रजिस्ट्रेशन हुआ है वो देख सकते हो गाइस, हो सकता है कि उनका रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन कर दे जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो काफ़ी बड़ी क्या बताऊँ गाइस मैं।
मन नहीं था इंडियन नेवी को लेकर आज की डेट में वीडियो बनाने का, लेकिन कमेंट कर रहे थे स्टूडेंट और फ़र्ज बनता है कि इस तरह से वीडियो आए, कंपटीशन का पता चलेगा कितना स्टूडेंट फाइट करने वाले हैं, ताकि उस लेवल की आप प्रिपरेशन कर सकते हो। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे आप नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको पल पल मिलते रहे। तो गाइस मैं सबसे पहले आपको किस सर्वे के अनुसार बताने जा रहा हूं कि कैसे कितने पता चल सकता है कि फॉर्म कितने डाले गए हैं। तो मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं, ये इंडियन नेवी का है, ये वही स्क्रीनशॉट है जिस बेसिस में मैंने फॉर्म फिल करके आपको बताया था कि इंडियन नेवी ट्रेड्समैन का ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करनी है। तो उस समय जो रजिस्ट्रेशन किया था मैंने, आप देख सकते हैं ये रजिस्ट्रेशन आईडी है, यानी कि एक यूज़र आईडी है जिसे आप यूज़र आईडी एंटर करते हो। यहाँ पे पासवर्ड होता है जो मैंने यहाँ पर ब्लर कर चुका हूँ और होपफुली आपको भी इस तरह से मेल आया होगा और यहाँ पे पासवर्ड मिला होगा जिसको आप लॉगिन करके अदर ऑप्शन जैसे कि form and print out otherwise payment करते थे, यानी कि यही लॉगिन यूज़र आईडी आप सबके लिए। तो सभी कैंडिडेट को यूज़र आईडी मिला होगा गाइस। होपफुली अगर 22 को आपने किया था तो आप देख सकते हैं, मात्र जब मैंने फॉर्म फिल किया था तो I N T M M ये जो चार आपको दिखाई दे रहा है ये टोटली कोडेड होते हैं, यानी कि आपको जो यहाँ दिखाई रही है इंडियन नेवी ट्रेड्समैन की कोड है, आप देख सकते हैं Indian navy tradesman mate vacancies की कोड होती है। इसका फुल फॉर्म ही वही होता है, Indian navy tradesman mate vacancy है। सिंपल है, आपको ये पता चल गया हो कि ये जो आपको जो दिखाई दे रहे हैं फाइव डिजिट का, ये टोटली इंडियन नेवी का कोड है। अदरवाइज उसके बाद जो आपको दिखाई दे रहे हैं हम यहाँ पे फोर ज़ीरो वन सेवन सिक्स ये नंबर होता है रजिस्ट्रेशन फॉर कैंडिडेट का। कितने कैंडिडेट यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करते हैं उनके कैंडिडेट का यहाँ नंबर होता है। यानी कि जब मैं फॉर्म फिल करके आपको बता रहा था उस समय मात्र एक सौ छिहत्तर कैंडिडेट ने इंडियन नेवी ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई किया था। अदरवाइज आपका यहाँ पर जितना भी नंबर हो जाता है तो समझ जाइए उतने नंबर यहाँ पर कैंडिडेट फॉर्म फिल कर चुके हैं, यानी कि रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। तो चलिए हम दिखाते हैं। आप ये देख सकते हैं ये टोटली बाईस फेब के, यहाँ पर आप देख सकते हैं बाईस फरवरी की जब मैं ऑनलाइन फॉर्म फिल करके आपको बता रहा था तो उस समय एक सौ छिहत्तर कैंडिडेट हैं। अब मैं कल की डेट बता देता हूं कि कल कई सारे कैंडिडेट ने मुझे सेंड किया स्क्रीनशॉट अपने रजिस्ट्रेशन नंबर का, तो अब चलिए उस पर चलते हैं। तो गाइस एक एक कैंडिडेट है, रूपाली करके नाम है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसका जो यूज़र आईडी है मैंने बताया था, ये आपका उसका जो कैंडिडेट है उसका यूज़र आईडी आप यहाँ पर देख सकते हैं I N T M M, ये टोटली है चार को मैंने फाइव कोड का नाम बताया था। उसके बाद देख सकते हैं ज़ीरो टू, उसके बाद है एट सेवन थ्री फोर सेवन, यानी कि उस समय जब तक ये फॉर्म फिल की गई थी उस समय जो टोटल कैंडिडेट फॉर्म फिल हुए थे इंडियन नेवी ट्रेड्समैन में, आप देख सकते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, यानी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, यानी कि दो लाख सतासी हज़ार तीन सौ सैंतालीस कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन कर चुके थे। रजिस्ट्रेशन यहाँ पे टोटली फॉर्म फिल कर दिए थे। जब तक ये फॉर्म फिल हुआ था आप देख सकते हैं ये आपका है सात मार्च 2021 को पाँच बज के चार मिनट का डेटा है। अब ये पाँच बज के चार मिनट सुबह का डेटा है कि लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं शाम का डेटा है। ये थोड़ी सी जो प्रॉब्लम हो रही है मैंने उनसे कमेंट की, लेकिन मुझे लगता है ये जो डेटा है ये टोटली पाँच बज के चार मिनट का ये सुबह का डेटा यानी कि भोर पाँच बजे ये कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया है। मैंने बताया भी था पहले कि जल्द से फॉर्म फिल कर लिए, तो ये सुबह का डेटा है लगभग पाँच बजे भोर का। तो पाँच बजे भोर तक दो लाख सतासी हज़ार कैंडिडेट ने फॉर्म फिल कर दिया था। तो एक अच्छी खासी यहाँ पर फॉर्म फिल हुए हैं गाइज, आप देख सकते हैं लगभग तीन लाख अप्रॉक्सीमेटली फॉर्म किए जा चुके हैं। अब चलिए एक दो और मैं आपके कैंडिडेट का बता सकता हूँ। एक कैंडिडेट ने अपने जो आप देख सकते हैं ये टोटली वही रजिस्ट्रेशन नंबर है और यहाँ पर भेजा गया, ये भी इनको भी ईमेल में सेंड किया गया है। और ये इनको जो मिला है गाइस ये ग्यारह इक्यावन, यानी कि ये आप देख सकते हैं ग्यारह इक्यावन को एक दिन पहले की इनकी थी और यहाँ पे दो लाख अस्सी हज़ार एक सौ सैंतालीस जो कैंडिडेट ने तब तक फॉर्म फिल कर लिए थे। तो इतने कैंडिडेट इसलिए कम आपको लग रहे होंगे इसके बाद फिल होने, क्योंकि साइट बहुत ही स्लो कर दी गई थी उस टाइम। तो आप देख सकते हैं दो लाख अस्सी हज़ार का आपको एक मेल मिल चुका है यहाँ पर। और एक कैंडिडेट का मैं दिखाना चाहता हूँ गाइस, गोपी राम करके है और यहाँ पर इस कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन तो कर चुका है लेकिन उसका लॉगिन नहीं हो रहा है। तो कई सारे डेटा इशू था, आपको पता है, मैंने पहले भी बताया। तो ये कैंडिडेट का जो registration number I N T M M देख सकते हैं zero two eight eight three five four, यानी कि दो लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ चौवन कैंडिडेट तब तक अप्लाई हो चुके हैं। ये डेटा सात मार्च का ही है, ध्यान रखिएगा। तो गाइज इन्हीं डेटा को देखकर हम एक हंड्रेड एंड टेन परसेंट जो निष्कर्ष पे चलते हैं, कम से कम एट्टी परसेंट आप मान सकते हो कि अगर मैं एक कथित निष्कर्ष पे जाऊं तो लगभग तीन लाख से ज़्यादा फॉर्म डले जा चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, तीन लाख से भी ज़्यादा फॉर्म डले जा चुके हैं, करीब तीन लाख बीस हज़ार के आसपास। मैं बीस हज़ार इसलिए बता रहा हूँ कि बीस हज़ार से तीस हज़ार कैंडिडेट इसमें ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने सिर्फ लॉग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया है, उनका फॉर्म सबमिट नहीं हुआ है, सिर्फ रजिस्ट्रेशन उन्होंने किया है, ना ही वो पेमेंट किए हैं और ना ही उनका फॉर्म सबमिट हुआ है। तो होपफुली मैं अप्रॉक्सीमेटली मान के चलूँ कि तीन लाख कैंडिडेट ने ट्रेड्समैन मेट के लिए यहाँ पर एग्जाम्स दिया है, सॉरी यानी कि फॉर्म फिल किया है। अब इतना कैंडिडेट तीन लाख ने फॉर्म यहाँ पर फिल किया है, तो अब एक पोस्ट के लिए कितनी फाइट हो सकती है, होपफुली इसका डिवाइड कर दो कि वैकेंसीज कितनी निकली है। वैकेंसीज ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट के लिए निकाली गई है, तीन लाख फॉर्म यहाँ पर डले गए हैं और इसको मैं ग्यारह सौ उनसठ से डिवाइड करूँ अप्रॉक्सीमेटली तो दो सौ अंठावन उनसठ कैंडिडेट होते हैं और जिनमें से मान सकता हूँ कि एक एग्जैक्ट में डेटा लूँ तो एक पोस्ट पे गाइस 260 कैंडिडेट फाइट करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये 100 परसेंट मैं डेटा दे सकता हूं आपको, लेकिन काफ़ी सारी डेटा है नहीं, तो आप 90 परसेंट अप्रॉक्सीमेटली इसे मान सकते हो कि 260 कैंडिडेट एक पोस्ट पे फाइट करने वाले हैं। अगर मैं लेवल की बात करूं कंपटीशन की तो ज़्यादा हाई नहीं है गाइस, एक पोस्ट पे 260 कैंडिडेट बहुत ही कम है। होपफुली आप आराम से क्रैक कर सकते हो। कुछ में ऐसे कैंडिडेट हैं इसमें जिन्होंने फॉर्म फिल किया है, 50% से अधिक ऐसे कैंडिडेट हो गए जिन्हें एग्जाम्स का मतलब नहीं पता है क्या होता है ट्रेड्समैन मेट। फॉर्म निकला है वो डाल चुके हैं। अगर आप अच्छे लेवल की तैयारी कर रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, ये पोस्ट आपके लिए है, एक बिग अपॉर्चुनिटी है। प्रिपरेशन जल्दी कीजिए क्योंकि एग्जाम्स इसके जल्दी होने वाले हैं। मैं एक वीडियो में सेपरेट में बताऊंगा कि इसके एग्जाम्स कब होंगे, लेकिन आप तैयारी में लग जाइए जो फॉर्म फिल कर चुके हैं। नेक्स्ट मैं बता, बात कर चुका हूँ टोटली कि कितने फॉर्म डले गए हैं और यहाँ पर बात कर चुका हूँ कितने कंपटीशन होने वाले हैं। अच्छे लेवल की तैयारी कीजिए। Hopefully guys best of luck आप सबके लिए। और वो कैंडिडेट जो वेट कर रहे हैं सर डेट बढ़ेगी कि डेट नहीं बढ़ेगी, गाइस आज तक मैंने पूरा इंतजार किया है, मैंने मेल कल कर दिया था कल को। होपफुली 10 से 11 बजे आज ऑफिस खुलती है तो उनको मेल मिल जाना चाहिए था और अभी तक डेट नहीं बढ़ी है। अगर वो बढ़ाना चाहते थे तो डेट बढ़ जाती, लेकिन डेट इसकी बढ़ने वाली नहीं है। तो जो भी कैंडिडेट ऐसा लग रहा है कि डेट बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, वो बेकार में पेशेंस रख सकते हैं या फिर पैनिक मत होइए गाइस, क्योंकि डेट अब बढ़ने वाली आपकी नहीं है। होपफुली खेद है आप सबके लिए गाइस। जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल कर चुके हैं वो आराम से तैयारी कीजिए, जिनका नहीं हुआ है होपफुली वो कुछ नहीं कर सकते आप। ये डिपार्टमेंट पे निर्भर करता है गाइस। मेरी जो यहाँ पर लगती थी मैंने टोटली यहाँ पर मेल कर दिया था, काफ़ी स्टूडेंट ने मेल किया था। तो होपफुली गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी, लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो, स्टडी मटेरियल वगैरह मैं देने की लगता है पूरी कोशिश करूँगा, तो आप कमेंट कर सकते हो। और वीडियो आपको यूजफुल लगी हो तो हमें ज़रूर बताइए, अपने फीडबैक देके, और वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक। चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।